सवाल ये भी है से मिलने के बाद जब राजा भाया बाहर आए उन्होंने कहा कि जो मैंने कहा था वही मैंने किया भी है मिश्रा जी इस पर नहीं देखिए दो चीजे हैं आप यहां बिरोदा आवाज देखिए मैं आपको बताना यह मेरा यह कहने का मतलब नहीं है कि राजा भ तो आज यूपी या लखनाव में ऐसी कौन सी आफ़त पल गई थी कौन सी बहुत इमेर्जेंसी मीटिंग उनके पास थी कि वह आज ही कि किसी पंडित ने उनको बताया था कि आज ही शुब मूरत है और इतने बज़े से इतने बज़े में मिल ली जिए दिन मैं चर्चा इस च उन्होंने वोट दिया वो डेफिनेटली अपनी जगह पे आप सही है लेकिन मैं घटना के क्रम को मैं देख रहा हूं कि अगर एक ही दिन में दो दो घंटे के अंतराल पे तीन तीन चार-चार पार आपके कॉंटा डिक्टरी स्टेट्मेंट या बॉडी लेंग्विज या क इनसिस होती है तो उसका क्या मतलब निचाला जायागा सर जैन साब यह सवाल वाकई में है आप से जवाब चाहेंगे जी जी कल भी मिल सकते थे वो इलेक्शन के बाद वोटिंग के बाद मिल सकते थे ना आज जब सब की धरकने तेज हैं और यह कहा जा रहा है कि अगर यह बदल चुके हैं पाला बदल चुके ऐसे में राजा भाया का आज की सीम से मुलाकात यह ट्वीट से अलग नहीं है तो क्या है देखे देखे एके एके मिश्रा जी पूप करना चाहते है अपने तरकों से की राजा भाया ने क्रास होटिंग की हां मिश्रा जी आप से लोगों ने विजया भॉस स्वयंभू बन कर के जी हम ही जीतेंगे बास्पा जा रही है एक सवाल मेरे जहन में है पूरी सहाँ कहरे है कि तीन वोट हो सकता है कि अरुन जेटली आपको जाधा गय थे ना तो अगर यह वाकई में तीन जाधा गय तो फिर नीचे जो नौ या फिर जीद के करीब जाने का दावा कैसे हो सकता है क्योंकि तीन वोट तो आपके इधर आगे और आपने काउंट किया था उसके बाद आप ने तक भी आने दीजिए परणाम वहां भी मिलेगा अभी आप ही ने सर बोला था कि भाई हमें कुछ नहीं बोलना चाहिए परणा कर रहे थे मैंने कहा था अरुन जी को कोटे से अधिक दो या तीन वोट मिल सकते अच्छा मैं वहीं बोल रहा हूं सर देखे है क्या राज सभाका जो है उसको रिवाइंड कर लीजे सुल लीजे मैं राजनी चलिए बहुत कंसिस्टेंट चलिए से बात रखने का आती वक्त से इस वक्त अच्छा भी जारी है क्रॉस वोटिंग के बाद मुकाबला बेहत दिल्चस्प हो चुका है नौवी सीट पर मुकाबला बेहत दिल्चस्प है कि आखिर बीजे पी लेकिन पहली सीट बीजे पी की निकल चुकी है हमारे साथ सब ही महमान इस वक्त मौजूद है लेकिन एक सीट की चर्चा नहीं है यहां पे सिर्फ एक ही सीट की चर्चा है जो नौवी है और बीएसपी और बीज़पी वाली अगर तीन वोट इधर एक्ट्रा पड़े तो अधर तीन कम हो गए अगर यह माल लिया जाए तो फिर कहां से दावा नहीं देखिए हमने पुरी सर से यह पूछा था तो पुरी सर ने इस चीज को खारिच कर दिया कि भाई ऐसा तीन वोट जो एक्स्टा पड़े है तो अब उस चीज को जो है पर्टिक्लरी यह लेकि कि हाँ यह बहुत ही क्लासिकल इंफॉरमेशन है और बहुत ही मतलब एकुर पुरी से वो खुलेगा यह फिर कमल के फूल से वो खिलेगा यह बहुत इंट्रेस्टिंग और इतना रहस्यम है यह चीज है देखे यहां लोग सब्सारी यह जो इलेक्शन हो रहे हैं इसमें सबसे बड़ा यह जो गेम होता है यह क्रॉस वोटिंग का होता है और क्रॉस व तो यह एक रीजन है जिसके कारण कि यह जो लड़ाई चल रही है यह बहुत ही इंट्रेस्टिंग को देखना लेकिन एक सवाल तो यह भी यह नहीं साफ कहा वह चुपे तौर पर नहीं साफ कहा यह मैं तो योगी जी के साथ हूं और मेरे साथ ऐसा हुआ हुआ मैं सम यह चीज मैं बोलना चाहता है ऐसा नहीं है कि मैं बीजेपी का बहुत बड़ा फैन या समर्थक हूं मैं इंफ्लूएंस में होता हूं क्योंकि सारी राजनेतिक पार्टियां एक ही थाहली के चिट्टे बट्टे हैं चाहे वो इथिक्स की बात हो चाहे कुछ भी हो तो मेरे कहने का मतलब यह है कि अगर कोई करता है आप इस नजरिये से देखिए वह अगर कंडिडेट है एक्सेट बीजेपी का कंडिडेट कोई क्रॉस वोटिंग नहीं करेगा क्योंकि उससे बीजेपी के कंडिडेट को बीजेपी से अच्छी पार्टी कोई और बेनिफिट मिली अगर उसको अपना पूरी बात कर लिजे उसके बाद नहीं कोई भी पार्टी मैंने बोला इथिक्स वगरे की बाते इनसे करना जो है लेकिन पॉलिटिक्स में क्या होता है अल्टीमेट जो गोल होता है वो इलेक्शन जीतना सम्विदान के दारे में रहते हुए सब ने इस